सभी को राम राम, नमस्कार, प्रणाम, राधे राधे। मेरा नाम है दीपांशु शर्मा, मैं आपका रीजनिंग एजुकेटर आपके लिए लेकर के आया हूँ बड़ी शानदार सी ट्रिक है गाइस कैलेंडर के ऊपर। तो गाइस अभी तक अगर आपने Unacademy ऐप इंस्टॉल नहीं की तो Unacademy ऐप इंस्टॉल कर लीजिएगा और वहाँ पर ये जो टेस्ट आपका कमिंग नाइनटीन ऑफ सितंबर दोपहर बारह बजे मेगा कॉम्बैट टेस्ट होने वाला है, तो इसमें जरूर पार्टिसिपेट कीजिएगा। टेस्ट में पार्टिसिपेट करने के लिए और Unacademy की जितनी भी फ्री सर्विसेज हैं उनके अंदर एनरोल करने के लिए, इवन की पेड प्रोडक्ट लेने के लिए यूज दिस रेफरल कोड। वहां पर एक कोड की नीड होती है तो दीप सर कोड लगा करके एनरोल कर लीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं हम 7 मिनट ट्रिक चैनल पर आप लोगों के लिए बड़ी शानदार ट्रिक कैलेंडर की। और कैलेंडर की मैं किस ट्रिक पर बात करने वाला हूँ, किस क्वेश्चन पर बात करने वाला हूँ। गाइज आप लोगों ने एक क्वेश्चन देखा होगा सभी ने, जिसमें आपसे पूछा जाता है कि एक पर्टिकुलर डेट का डे, सपोज आज आपकी एटीन्थ ऑफ सितंबर 2021 है, ठीक है ना, 18 सितंबर 2021 है, तो पूछा जाता है 18 सितंबर 2021 को सप्ताह का कौन सा दिन था, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को सप्ताह का कौन सा दिन था। तो गाइज जब ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, क्वेश्चन को जल्दी कैसे करना चाहिए, तो चलिए समझते हैं। तो गाइज वहां पर जो भी आपको डेट दे रखी होती है, कोई भी डेट बनती है तो उसके अंदर तीन चीजें होती हैं, डेट, मंथ और ईयर। क्या होता है गाइज, वहां पर होता है डेट, मंथ और ईयर। जैसे मैंने कहा 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, और इस तारीख का आप लोगों को दिन निकालने के लिए कहा जाता है। इस दिन मंगलवार था, बुधवार था, वीरवार था, तो जो भी तारीख बनी होती है वो तीन चीजों से मिलकर के बनी होती है, डेट, मंथ और ईयर, ठीक है। तो यहां पर आप लोग इन तीन चीजों से पांच कोड निकालते हैं। क्या करते हैं गाइस, आप लोग जो अपनी डेट दे रखी होती है ना उससे पांच कोड निकालते हैं, पांच वैल्यू निकालते हैं। वो पांच कोड या पांच वैल्यू क्या होती हैं, date, month code, century code, number of year और नंबर ऑफ लीप ईयर। अगर आपने ये पांच वैल्यू सही सही बना ली जो यहीं से बनने वाली हैं, ठीक है ना, जैसे डेट से डेट बन जाएगी, मंथ कोड से मंथ कोड बन जाएगा, ईयर से आप लोगों की ये दो चीज बनेगी और इससे ये पांचवी चीज बन जाएगी। तो गाइज अगर आपने ये पांचों चीजें सही बना ली तो इन सबको जोड़ के सात से भाग देने पर जो रिमाइंडर होगा वो एक पर्टिकुलर डेट का डे होगा, ठीक है। तो वो हमें सीखना है, समझना है कि ये पांचों वैल्यू कैसे बनाई जाती हैं। तो समझिए, डेट से आप लोगों को जैसे कहा जाता है 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, तो गाइज 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से डेट का जो आप लोगों का कोड हो जाता है वो होता है 15। मंथ से यानी मंथ कोड निकल जाता है, अगस्त का कोड 3 होता है। सेंचुरी, सेंचुरी कोड जो बनता है वो ईयर से बनता है, ईयर की पहली दो डिजिट से बनता है गाइज, ठीक है ना। मंथ से मंथ कोड बन जाएगा और ईयर से ईयर जैसे आपका 1947 है उसकी पहली दो डिजिट से बनता है आपका सेंचुरी कोड, और लास्ट की दो डिजिट आपकी यूज होती है नंबर ऑफ ईयर के लिए, और नंबर ऑफ ईयर से ही बनते हैं नंबर ऑफ लीप ईयर। तो ये चीज आपको समझनी है कि ये पांच वैल्यू कैसे डिराइव होने वाली हैं। एक ही डेट से आपको अगर ये पांच वैल्यू निकालनी आ जाए, जो कि बहुत आसान है, बेहद आसान है गाइस। जैसे अगर मैं कहूं 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, इसमें एक बात समझिएगा गाइस, देखिए इसमें एक बात समझिएगा, जो डेट है 15 वो तो 15 की 15, मंथ कोड मैं बता देता हूं, सेंचुरी कोड मैं बता देता हूं, नंबर ऑफ ईयर में ईयर की लास्ट की दो डिजिट चली जाती है, सैंतालीस का सैंतालीस, और नंबर ऑफ लीप ईयर में सैंतालीस साल में कित-, कितने लीप ईयर, सैंतालीस बटे चार ग्यारह लीप ईयर, सैंतालीस साल में आप देख सकते हैं 10 साल में कितने लीप ईयर पड़ेंगे, एक चौथा और एक आठवां, दो ही तो लीप ईयर पड़ेंगे। दस बटे चार का आठ, कर दो, देखो कितने पर कटेगा, दो पॉइंट समथिंग पे कटेगा तो दो लीप ईयर, इस तरीके से पॉइंट के बाद की वैल्यू को हम छोड़ देते हैं। तो गाइज ये पांचों वैल्यू अगर आप निकालनी सीख जाएं, जो इस सेशन में आप सीख जाएंगे, पांचों वैल्यू निकाल करके उनको जोड़ना है, सात से भाग देना है, जो रिमाइंडर आएगा वो एक पर्टिकुलर डे का कोड होगा, ठीक है ना। जैसे अगर मान लीजिए आपके पास रिमाइंडर आता है जीरो, रिमाइंडर आता है वन, ठीक है ना, तो वो एक पर्टिकुलर डे का कोड होगा। तो डे कोड आपको पता होनी चाहिए। अब तीन चीजें आप लोगों को मैं जो कह रहा हूं वो आप लोगों को थोड़ी रटनी पड़ेंगी। तीन चीजें क्या क्या हैं आप लोगों के लिए, मंथ कोड आपको पता होना चाहिए, सेंचुरी कोड आपको पता होना चाहिए और डे कोड आपको पता होना चाहिए। तो गाइज यहां पर आप लोगों के सामने जो लिखे हैं ये है मंथ कोड। क्या है ये? Month code. अब नॉर्मल ईयर के अलग मंथ कोड चलते हैं, उनको याद कैसे रखें, एक सौ चौवालीस, जीरो पच्चीस, जीरो छत्तीस, एक सौ चालीस, ऐसे तीन तीन के पेयर में। और लीप ईयर के मंथ कोड अलग चलते हैं। देखो लीप ईयर के जो मार्च से लेकर के दिसंबर तक के मंथ कोड है वो बिल्कुल सेम है। जनवरी फरवरी में माइनर से चेंज है, माइनस वन करो जीरो बन जाएगा, माइनस वन करो आपका तीन बन जाएगा। मतलब आप लोग नॉर्मल ईयर के मंथ कोड से लीप ईयर के मंथ कोड बना सकते हैं। तो नॉर्मल ईयर के मंथ कोड कैसे याद रखें, एक सौ चौवालीस, जीरो पच्चीस, जीरो छत्तीस और एक सौ छियालीस से याद रखें। और मैंने क्या कहा, लीप ईयर के जो मंथ कोड हैं वो आपके मार्च से लेकर दिसंबर तक बिल्कुल सेम है। अगस्त का कोड चाहे नॉर्मल ईयर है चाहे लीप ईयर है तीन ही होगा। सितंबर का कोड चाहे नॉर्मल ईयर है चाहे लीप ईयर है छह ही होगा। दिसंबर का कोड चाहे नॉर्मल ईयर है लीप ईयर है छह ही होगा। तो गाइज यहां पर जो चेंजेस हैं वो जनवरी और फरवरी में है। जनवरी का कोड नॉर्मल ईयर में वन और लीप ईयर में जीरो, फरवरी का कोड नॉर्मल ईयर में चार और लीप ईयर में तीन। और हम याद कैसे रखेंगे, अगर हमें नॉर्मल ईयर के मंथ कोड याद हैं तो जनवरी से और फरवरी से माइनस वन माइनस वन और बाकी सब सेम, इस तरीके से हम याद रखेंगे। अब बात करते हैं सेंचुरी कोड की। सेंचुरी कोड जो बनता है ईयर की पहली दो डिजिट से बनता है। जैसे मान लीजिए हमारे पास ईयर है नाइनटीन फोर्टी सेवन, आपने उसकी पहली दो डिजिट उठाई, ईयर की पहली दो डिजिट उठाकर उसको चार से भाग दिया, नाइनटीन को आपने फोर से डिवाइड किया। जब फोर से डिवाइड किया तो रिमाइंडर आया तीन। गाइज ये जो रिमाइंडर है ना आपको इस फॉर्मूला में रखना है। सीसी मतलब century code is equal to six minus two R. R को कहां पे पुट कर दोगे गाइज, आप आर को पुट कर दोगे इस सिक्स माइनस टू आर में आर की जगह। गाइज अगर मान लीजिए आपने नाइनटीन को फोर से डिवाइड किया तो रिमाइंडर कितना आएगा, तीन आएगा। इस तीन को आपको six minus two R, six minus two into R की जगह पुट करना है, तो आर की जगह हम क्या पुट कर देंगे, थ्री पुट कर देंगे। तो सिक्स माइनस सिक्स और आपका सेंचुरी कोड हो जाएगा तैयार। इस तरीके से सेंचुरी कोड तैयार किए जाएंगे, ये याद रखिएगा, ये सीखना है। अच्छा, डे कोड की लिस्ट जो होती है वैसे जनरल आप लोगों को पता है मंडे वन होता है, लेकिन आप लोग मेरे तरीके से मेरी ट्रिक से पढ़ रहे हो तो आप लोगों को याद रखना है Sunday one, Monday two, Tuesday three, ठीक है ना। संडे वन याद रख लेना, उसके बाद तो two three four five six seven या सेवन को आप जीरो भी कहते हो, याद रखिएगा। संडे वन होता है, क्या होता है, संडे वन होता है, ये याद रखिएगा। चलिए अब मैं आपको क्वेश्चन करवाता हूं कि चौदह मई दो हज़ार इक्कीस, गाइज आप लोगों को क्या करना है, जो ये एक डेट आपको दे रखी है चौदह मई दो हज़ार इक्कीस, इसको इस प्रकार से लिखना है ताकि आप पांच वैल्यू बना पाएं, आप पांच कोड निकाल पाएं, यानी इसको पांच फैक्टर में लिखना है गाइज। चौदह मई, ठीक है, कैसे लिखना है देखो, 20 अलग, 21 अलग और इक्कीस बटे चार अलग। पहले तो ये पांच तरीके से, पांच फैक्टर में इसको डिवाइड करना, पांच पार्ट में इसको डिवाइड करना आप समझ लीजिए। उसके बाद यहां से आप लोग बनाइए पांच कोड। चलिए जल्दी से बनाएंगे हम पांच कोड। 14 का तो 14 रहेगा गाइस, 14 का 14 रहेगा। मंथ कोड आपको याद होने चाहिए गाइस। मई का कोड आप लोगों के सामने है, मई का कोड होता है 2, ठीक है ना। तो मंथ कोड मैंने लिस्ट आपको पहले ही दे दिया। मई का कोड चाहे नॉर्मल ईयर चाहे लीप ईयर 2 होता है। सेंचुरी कोड अभी बनाना सिखाया था कि इस 20 को ना आप 4 से भाग दोगे, ये जो रिमाइंडर आएगा six minus two into R में आर की जगह रखोगे, six minus two into zero, six minus zero, finally century code बन जाता है 6, ठीक है। और 21 का 21, नंबर ऑफ ईयर आपके 21 और इक्कीस बटे चार ये कितने पर कट जाएगा, 5 पॉइंट समथिंग पे, तो 5। तो गाइज ये 5 वैल्यू जैसे ही आपने बना ली तो इनको जोड़ लेना, 14 और 2 16, 16 और 6 हो जाता है आपका 22, 22 और 21 हो जाता है 43 और 43 और 5 हो जाता है 48। तो गाइज लास्ट में जो ये टोटल अपने पास आया है ना, इस टोटल को आप लोगों को क्या करना है, 7 से डिवाइड करना है। जी हाँ, 7 से डिवाइड किया, सात छह बयालीस होता है, रिमाइंडर कितना आया 6। ये एक पर्टिकुलर डे को रिप्रेजेंट करता है, से 6 किसको रिप्रेजेंट करता है गाइज, फ्राइडे को रिप्रेजेंट करता है। तो आपके क्वेश्चन का आंसर फ्राइडे हो जाएगा। ये डे कोड की लिस्ट आप लोगों को मुझे मेरी लेकर के चलनी है। अभी मैंने 6 अपना रिमाइंडर निकाला, जो रिमाइंडर आएगा वो एक पर्टिकुलर डे को रिप्रेजेंट करेगा, 6 फ्राइडे को रिप्रेजेंट कर रहा है। मैं फिर से आप लोगों को एक क्वेश्चन समझा देता हूं। जैसे मान लीजिए हमारी जो डेट है वो है एटीन्थ ऑफ सितंबर 2021, ठीक है ना। तो गाइस अगर 18 सितंबर 2021 का दिन जो अभी की डेट है आपको निकालना है तो कैसे निकालेंगे, इसको 5 हिस्सों में लिखेंगे। कैसे, 18 अलग, सितंबर अलग, 20 अलग, 21 अलग और इक्कीस बटे लास्ट में इक्कीस बटे चार। तो ये 5 वैल्यू आपको बनाने के लिए 5 पार्ट में इस डेट को लिखना है इस प्रकार से। और उसके बाद गाइस 18 का 18 सितंबर का कोड 6 होता है, 20 से सेंचुरी कोड मैंने बना के दिखाया है, रट ही लो, 20 से सेंचुरी कोड 6 बनता है। तो 4 से भाग दिया, सेंचुरी कोड बनाने की प्रोसेस आपको दी थी। ये रिमाइंडर जो आया है six minus two into R में आर की जगह रखा जाता है, six minus two into zero, six minus zero, finally century code आपका 6 बनता है। 21 का 21, नंबर ऑफ ईयर 21, ईयर्स लास्ट 2 डिजिट, और इक्कीस बटे चार अगर आप काटते हैं तो 5 पर कटता है। इनको जोड़ लो, 18 और 6 24, 24 और 6 30, 30 और 21 कितना हो जाता है 51, 51 और 5 कितना हो जाता है 56। और अगर मैं 56 को 7 से भाग दूंगा रिमाइंडर आएगा 0, सतवड़ा छप्पन। फाइनली इनको जोड़ने के बाद लास्ट में आपको 7 से भाग देना है, ये याद रखना है। और जो एक रिमाइंडर होता है ये एक पर्टिकुलर डे का कोड होता है। तो जो रिमाइंडर आ रहा है वो है 0। अब 0 किसे दर्शाता है ये तो आप लोग देख ही रहे हैं, 0 दर्शाता है सैटरडे को, और 18 सितंबर 2021 सैटरडे ही था। तो गाइज अगर आप लोगों को ये ट्रिक समझ में आ गई है तो आप एक काम करेंगे, मुझे इस वीडियो के ऑफलाइन कमेंट में ये बताएंगे कि आपको दिक्कत कहाँ है, और आप लोग जल्दी से मुझे 26 जनवरी 1950 का दिन निकाल करके बताएंगे, ठीक है ना। What will be the day of the week on Twenty six of January 1950। तो आप इसको पांच हिस्सों में लिखिएगा, 26 अलग, जनवरी अलग, 19 अलग, 50 अलग और पचास बटे चार अलग। और ये पांच वैल्यू अगर आपने सही सही निकाल ली, उनको जोड़कर सात से भाग दे दिया तो आपका काम हो जाएगा। तो ये थी गाइस ट्रिक एक पर्टिकुलर डेट का डे निकालने की। उम्मीद करता हूं आप लोगों को समझ में आ गई। समझ में आ गई तो सेशन को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। और हर संडे हर सप्ताह ये आपका Unacademy का कॉम्बैट टेस्ट होता है, इसमें पार्टिसिपेट जरूर किया करो। Unacademy ऐप इंस्टॉल कर लीजिए और दीप सर कोड लगा करके एनरोल कर लीजिएगा, ठीक है गाइस। और Unacademy पर मेरी प्लस की क्लासेस चल रही हैं, रीजनिंग बाय दीपांशु शर्मा नाम से आप मुझे कहीं पर भी सर्च कर सकते हैं। Complete foundation course on reasoning ability, ठीक है, उसके लिए आपके पास एसएससी एग्जाम का सब्सक्रिप्शन, सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आप दीप सर कोड लगाइएगा, आपको डायरेक्टली टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। डायरेक्टली प्रोसीड टू पे मत कर दीजिएगा, पहले referral code and then proceed to pay. Seven minute tech channel पर आप सभी का फिर से स्वागत है, सभी को राम राम, नमस्कार, प्रणाम। और तो गाइस सेशन अगर अच्छा लगा लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा दोस्तों के साथ, और आप चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को जरूर दबा लीजिएगा। इसी प्रकार की प्यारी प्यारी ट्रिक आपके लिए लाता रहूंगा। इस वीडियो के ऑफलाइन कमेंट में बताइएगा नेक्स्ट ट्रिक कौन सी आप चाहते हैं और उस क्वेश्चन का जो मैंने आपको दिया उसका आंसर क्या है। जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Take care, see you all, जय हिंद साथियों, thank you so much, bye bye.